नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके चैनल पे जहां हम बात करते हैं महिलाओं की स्वास्थ्य समस्याओं के बारे में। मैं हूं Dr Khushboo, मैं एक गायनेकोलॉजिस्ट और आईवीएफ कंसल्टेंट हूं। आज हम बात करेंगे breast pain के बारे में। breast pain महिलाओं में एक आम समस्या है। लगभग 70% महिला को अपने जीवन में breast pain कभी ना कभी ज़रूर होता है। किसी महिला को सिर्फ खिंचाव, भारीपन जैसा महसूस होता है तो किसी को इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है कि ब्रेस्ट टच हो जाने पे भी सीवियर पेन होता है। सिर्फ फिजिकली ही यह एक महिला को परेशान नहीं करती है, मेंटली भी टॉर्चर करती है। एक महिला के दिमाग में तरह-तरह के ख्याल आते हैं, उन्हें सबसे ज़्यादा डर होता है कहीं यह ब्रेस्ट कैंसर का लक्षण तो नहीं। बस आपके इसी डर को दूर करने के लिए आज हम डिस्कस करेंगे breast pain के बारे में। breast pain तीन तरीके की होती है, cyclical breast pain, non cyclical breast pain and extra mammary breast pain. Cyclical breast pain आपके रिप्रोडक्टिव साइकिल से जुड़ी होती है, आपके पीरियड से जुड़ी होती है। यह breast pain आपके जो महिला के पीरियड्स के 3 से 5 दिन पहले शुरू होते हैं और यूजुअली पीरियड्स आ जाने के 1 से 2 दिन के अंदर धीरे-धीरे करके समाप्त हो जाते हैं। यह जो पेन होता है महिलाओं में पीरियड्स के साथ इसलिए होता है क्योंकि पीरियड्स में, आ, महिलाओं में हार्मोन्स के चेंजेस होते रहते हैं। पीरियड्स आने के जस्ट पहले महिला में जो प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन होता है वो काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाता है, जिसकी वजह से जो ब्रेस्ट है, स्तन में स्वेलिंग आ जाती है और महिला को दर्द महसूस होता है। यह जो breast pain है यूजुअली महिला के शुरुआती पीरियड्स के दौरान, शुरुआती यंग एज में ज़्यादा देखने को मिलता है। लेकिन अगर आपको साइक्लिकल breast pain है, अगर साइक्लिकल पेन आप नोटिस करती हैं अपने ब्रेस्ट में, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, यह बिल्कुल नॉर्मल है। हार्मोन्स के साथ हमने और भी देखा है, प्रेगनेंसी के शुरुआती दिनों में भी जब महिला के हार्मोन्स हाई हो जाते हैं तो शुरुआती दिनों में महिलाओं को breast pain हो सकता है। इनफैक्ट प्रेगनेंसी के कुछ शुरुआती लक्षणों में breast pain को माना जाता है, यह भी नॉर्मल है। तो अगर किसी महिला को प्रेगनेंसी के दौरान breast pain होना हो रहा है तो आपको घबराना नहीं है, इसे भी हम नॉर्मल मानते हैं। Usually cyclical breast pain self limiting होती है, इसके लिए आपको दवा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, धीरे धीरे करके अपने आप कम हो जाता है। कुछ घरेलू नुस्खों का इस्तेमाल करके आपको इस दर्द से आराम मिलेगा। आप अपने डाइट में कॉफ़ी, कैफीन की मात्रा कम करें, कॉफ़ी ना के बराबर ले, चाय के भी अमाउंट को लिमिट करें, 1 से 2 कप चाय मैक्सिमम आप दिन में लें, उससे ज़्यादा ना लें। अगर आप स्मोक करती हैं, धूम्रपान करती हैं तो उसे बंद करें। डाइट में फैट को कम करें, सॉल्ट को कम करें, यानी नमक कम लें, वसा की मात्रा को कम करें।
प्रॉपर ब्रेस्ट सपोर्ट बहुत ज़रूरी है। अगर आप ढीली ब्रा पहनते हैं या फिर टाइट ब्रा पहनते हैं, इससे भी आपको breast pain हो सकता है, तो प्रॉपर साइज़ का ब्रा पहने। पेन के दौरान आप हॉट कंप्रेशन यानी कि जहाँ पे दर्द हो रहा है वहाँ पे सिकैया कर सकते हैं। इसके बाद भी अगर आपको आराम नहीं मिलता है तो आप अपने डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन से पेन किलर्स ले सकते हैं। Evening primrose oil, vitamin D, vitamin E के सप्लीमेंट लेने से भी बहुत आराम मिलता है साइक्लिकल breast pain के केसेस में। रिसर्च में लेकिन ये बहुत कंट्रोवर्शियल टॉपिक है, बट हमने अपने जो ओपीडी प्रिस्क्रिप्शंस में देखा है कि विटामिन ई, प्रिमरोज ऑयल और विटामिन डी के सप्लीमेंट से पेशेंट को breast pain में बहुत रिलीफ मिलता है। अगर इससे भी आपको आराम नहीं मिलता है तो आपके डॉक्टर आपका एग्जामिनेशन, अल्ट्रासाउंड ब्रेस्ट या फिर अगर आपकी उम्र 45 साल से ज़्यादा है तो आपको मैमोग्राफी प्रिस्क्राइब कर सकते हैं, just to rule out any other cause of breast pain. कोई और ट्यूमर, कोई कैंसर का तो अंश नहीं है। जब हम ये रूल आउट कर लेते हैं कि ऐसा कुछ नहीं है, then you can go for hormonal therapies जो आपके आपके डॉक्टर प्रिस्क्राइब करेंगे। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे नॉन साइक्लिकल breast pain के बारे में। नॉन साइक्लिकल breast pain जैसा कि नाम में है, इसका आपके पीरियड से कोई रिलेशनशिप नहीं होता है। यह दर्द आपको थ्रू आउट हो सकते हैं, पूरे मासिक में हो सकता है या कभी भी शुरू हो सकता है। इस ये पीरियड से अनरिलेटेड होता है। एक साइड में हो सकता है ब्रेस्ट के, दोनों ब्रेस्ट, बाइलेटरल ब्रेस्ट में हो सकता है, किसी एक हिस्से में ब्रेस्ट के हो सकता है, थ्रू आउट ब्रेस्ट हो सकती है। यूजुअली जो सबसे कॉमन कारण है नॉन साइक्लिकल पेन का महिलाओं में वो है फाइब्रोसिस्टिक डिजीज ऑफ ब्रेस्ट, जिसमें आपके ब्रेस्ट के अंदर छोटे-छोटे जो है सिस्ट बन जाते हैं, पानी भरे हुए सिस्ट बन जाते हैं, जिसकी वजह से आपको पेन होता है। बट यूजुअली यह सेल्फ लिमिटिंग कंडीशन होती है, इसमें कोई कैंसर का अंश नहीं होता है, अपने आप धीरे-धीरे करके इसमें पेन समाप्त हो जाता है और इस प्रॉब्लम से आपको निजात मिल सकती है दवाओं के हेल्प से। कई बार महिलाओं को पास्ट में कभी चोट लगी होती है, ट्रॉमा हुआ रहता है जो उन्हें याद नहीं होता है, उसकी वजह से भी आपको breast pain हो सकता है। ब्रेस्ट में किसी तरीके की इन्फेक्शन हो गई है तब भी आपको breast pain हो सकता है। अगर आप कोई दवाइयाँ लेती है तो उसके साइड इफेक्ट से भी आपको breast pain हो सकता है। अगर आप ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स, गर्भ निरोधक गोलियाँ ले रही हैं या फिर एचआरटी थेरेपी पे हैं, एंटी डिप्रेसेंट लेती है, तो इन दवाइयों के साइड इफेक्ट से भी कई बार breast pain होता है। तो अगर ऐसी कोई हिस्ट्री है आपको तो आपके आपके डॉक्टर्स को शेयर करना है। कई बार ये चीज़ें मिस हो जाती हैं, हम अदर कॉजेस ढूंढते रहते हैं और ये दवाइयाँ साइड इफ़ेक्ट्स होती हैं। तो कोई भी छोटी मोटी हिस्ट्री भी फ्रेंड्स, इसलिए हमेशा हम बोलते हैं कि डॉक्टर से शेयर करना बहुत ज़रूरी है।
अगर आप ब्रेस्ट फीडिंग कर रही हैं, स्तनपान कर रही हैं और आपको ब्रेस्ट में पेन हो रहा है तो ये कई कारणों से हो सकता है। आपको बहुत सावधानी बरतनी है, कई बार काफ़ी सीरियस प्रॉब्लम हो जाते हैं। सबसे पहले तो अगर आप ब्रेस्ट फीडिंग कर रही हैं और आपका जो बच्चा दूध ले रहा है उसका अटैचमेंट सही नहीं है, तरीका सही नहीं है दूध लेने का, तो आपको breast pain होता है। या फिर ज़्यादा मिल्क प्रोड्यूस हो रहा है, आपके जो ब्रेस्ट हैं इंगॉर्ज्ड हो गए हैं, पूरे जो फूल गया है दूध से भर गया है अगर आपके ब्रेस्ट में मिल्क, तो वैसे केसेस में बच्चा जितना दूध पी ले उसके बाद जो एक्स्ट्रा मिल्क बचता है उसे आपको निकाल देना है। अदरवाइज़ अगर हम उसे छोड़ देंगे ब्रेस्ट के अंदर तो धीरे धीरे करके ब्रेस्ट पूरा इंगॉर्ज्ड हो जाएगा, ब्रेस्ट में गांठ बन जाएगी और इन्फेक्शन हो सकता है, मास्टाइटिस हो सकता है, ब्रेस्ट एब्सेस हो सकता है। तो जो एक्स्ट्रा वाला मिल्क है उसको आपको निकाल देना है। कई बार मास्टाइटिस इन्फेक्शन हो जाता है ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान, आपने साफ सफाई अगर नहीं रखी है निपल्स के अराउंड तो ब्रेस्ट में इन्फेक्शन हो सकता है, उसकी वजह से भी breast pain होता है। ब्रेस्ट में एब्सेस हो जाने की वजह से ब्रेस्ट में पेन पस भर जाता है, इंगॉर्जमेंट आपने ध्यान नहीं दी, ब्रेस्ट इंगॉर्ज था, उसके बाद ठीक से केयर नहीं किया उसका और एब्सेस बन गया। तो ऐसे कुछ सीरियस कंडीशन हो जाते हैं। ब्रेस्ट एब्सेस एक बहुत ही सीरियस कंडीशन है जिसमें कि महिला को काफ़ी ज़्यादा दर्द होता है। वो एरिया जो जहाँ पे एब्सेस बन गया है वहाँ पे पूरा रेड हो जाएगा, इन्फ्लेम्ड हो जाएगा, बहुत ज़्यादा टेंडर होता है, पेनफुल होता है। तो फ्रेंड्स, जब भी आप ब्रेस्ट फीड कर रहे हैं तो आप इन बातों का ध्यान रखेंगे। जो बच्चे की अटैचमेंट है वो सही होनी चाहिए, ब्रेस्ट फीडिंग का पोजीशन सही होना चाहिए और अगर एक्स्ट्रा मिल्क प्रोड्यूस हो रहा है तो उसे डिस्कार्ड कर देना है। और जो तीसरा पॉइंट है फ्रेंड्स, एक्स्ट्रा मैमरी। एक्चुअली महिलाएं कंफ्यूज हो जाती हैं कि उन्हें breast pain हो रहा है, लेकिन प्रॉब्लम जो है, जो पेन है वो उसके अगल बगल के स्ट्रक्चर ब्रेस्ट के पीछे जैसे कि रिब्स है, बोन्स है, इसोफेगस है, आपके फेफड़े हैं, लंग्स है, वहाँ से अगर कोई पेन अराइज कर रहा है तो वो आपको हार्ट है, इनफैक्ट लेफ्ट साइड में कई बार जो आपका एसिडिटी का पेन, आपके हार्ट से कोई पेन अराइज कर रहा है, वो आप breast pain से कंफ्यूज कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, breast pain को लाइटली नहीं लेना है। ऑब्वियसली आपको अगर ऐसा लग रहा है कि कोई भी पेन जो परसिस्टेंट है, जो दवाइयों पर भी नहीं आराम मिल रही है आपको, तो आपके डॉक्टर को ज़रूर कंसल्ट करना है। रही बात कैंसर की, कैंसर breast pain का बहुत ही कम केसेस में कॉज होती है, बट येस अगर कोई परसिस्टेंट पेन अगर आपको ब्रेस्ट में हो रहा है तो वंस जो है आप अपने आप को इवेलुएट ज़रूर कराओ। प्लस ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन, जिसके बारे में हमने पहले भी बात की हुई है, मैंने वीडियो बना रखा है कि अपने ब्रेस्ट का एग्जामिनेशन खुद करना ज़रूरी है टू रूल आउट कैंसर और to detect cancer in its early stage. तो आपको ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन करना चाहिए।
अगर कुछ भी प्रॉब्लम आपको ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन में लगती है तो आप अपने गायनेकोलॉजिस्ट को, आप अपने डॉक्टर को जल्दी से जल्दी कंसल्ट करें। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो please like, share and subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। लाइक करने से मुझे मोटिवेशन मिलती है, वीडियो शेयर करने से आप नॉलेज स्प्रेड करते हैं और सब्सक्राइब करने से आपको मेरे वीडियो के अपडेट्स सबसे पहले मिलेंगे। Thank you.